हमारे साथ में इस समय मंत्री jps rathore जी हैं। मंत्री जी, एक महीने का कार्यकाल पूरा हो गया है योगी 2.0 का, आप कैसे देखते हैं इस एक महीने को?
ऐसा है कि माननीय Yogi Adityanath जी के नेतृत्व में प्रदेश में पिछली सरकार बनी थी, उसमें पिछली सरकार का एजेंडा था ना भ्रष्टाचार ना गुंडा राज, अब की बार भाजपा सरकार, और भ्रष्टाचार पर और गुंडा राज पर करारा प्रहार करते हुए जीरो टॉलरेंस की नीति को अपनाते हुए माननीय Yogi Adityanath जी ने जिस तरह से भ्रष्टाचारियों का और माफियाओं का, अपराधियों का दमन करने का काम किया है, इससे पहले कोई उदाहरण Uttar Pradesh में ही नहीं, पूरे देश में नहीं है। आज बुलडोजर चला चलाकर जिस तरीके से अपराधियों और माफियाओं में एक खौफ का माहौल बनाने का काम किया है, ये अपराधी माफिया किसी प्रकार से किसी उससे डरने वाले नहीं। इनके दिमाग में ये था कि कोई अपराध करो, भ्रष्टाचार करो और उसके बाद जेल में चले जाओ, तीन महीने छः महीने बाद जमानत करा लो और फिर से वापस आ जाओ, फिर ही प्रकार से अपराध और माफिया की दुनिया में फिर से घुस जाओ। लेकिन जिस तरीके से अपराधियों और माफियाओं पे बुलडोजर चलाए, उसके कारण माफियाओं में अपरा और अपराधियों में भय और दहशत का माहौल पैदा हुआ है। आज अपराध की घटनाएँ और माफिया राज की घटनाएँ कम हुई हैं, संगठित अपराध शून्य हो गया है, तो ये हमारी पिछली सरकार की बहुत बड़ी उपलब्धि है। वर्तमान की जो 2.0 की सरकार है, जिसमें माननीय Yogi Adityanath जी के नेतृत्व में पूरा मंत्रिपरिषद के समक्ष प्रेजेंटेशन हो चुका हर विभागों के, पाँच साल का रोड मैप तय हो चुका है। आगे आने वाले समय में विकास के बड़े-बड़े काम होंगे और समय से पहले ही हम इस सब काम को पूर्ण करेंगे और मुझको पूरा भरोसा है कि Uttar Pradesh देश में नंबर एक प्रदेश बनेगा और हम विकास के पथ पर एक कीर्तिमान स्थापित करने जा रहे हैं। धन्यवाद।
मंत्री जी, एक चीज जानना चाहेंगे, आजकल आजम खान से मिलने के लिए बड़ी होड़ मची है, आचार्य प्रमोद कृष्णम भी आज पहुंचे, इससे पहले शिवपाल यादव पहुंचे थे, बसपा भी निगाह लगाए बैठी है, क्या वजह लगती है आपको, हर कोई आजम खान के पीछे भाग रहा है?
ऐसा है कि ये जो विपक्षियों इनकी एक तुष्टीकरण की नीति सदैव रही है और इसको भारतीय जनता पार्टी ने बहुत हद तक तोड़ने का काम किया है। आज भारतीय राजनीति में कहीं आप सांप्रदायिक शक्तियों को हटाना है, सांप्रदायिक शक्तियों को सत्ता में नहीं आने देना है और धर्मनिरपेक्ष शक्तियों को स्थापित करना, ये शब्दावली गायब हो गई है। ये माननीय यो, Yogi Adityanath जी के नेतृत्व में जो सरकार Uttar Pradesh बनी और इससे पूर्व माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 2014 से जब सरकार बनी है, देश में ये सांप्रदायिक शक्तियों को हटाना है, सांप्रदायिक शक्तियों को नहीं सत्ता में आने देना है, ये बात ही हट गई है। और अभी ये लोग छुटुर पुटुर करके प्रयास कर रहे हैं, ये अपना प्रयास करते रहिए। जो गलत काम करेगा वो जेल में रहेगा और जो गलत काम नहीं करेगा उसको खुले वातावरण में रहने की पूरी इजाज़त दी जाएगी।
सांसद बृजभूषण शरण सिंह जी भी कह रहे हैं कि वो भी मिलने जाएंगे आजम खान से।
अब मुझे तो ऐसी कोई सूचना है नहीं कि वो मिलने जाएंगे नहीं मिलने जाएंगे। अब इस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की तो कोई ऐसी इच्छा या नीति में शामिल नहीं है कि कोई इस तरीके के व्यक्तियों से मिलने जाए।
सर, आपकी पार्टी के मंत्री हैं संजय निषाद जी, एक दल के राष्ट्रीय नेता भी हैं, वो कहीं पर भी समीक्षा के लिए जाते हैं तो उनके बेटे साथ में होते हैं, इसके अलावा उनके बेटे अलग से जाकर विभागीय कामों की समीक्षा करते हैं, तो सवाल उठ रहे हैं क्या मंत्री जी विभाग नहीं संभाल पा रहे इसलिए उनके बेटे को जाना पड़ रहा
अब इसके बारे में उन्हीं से बात करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि संजय निषाद जी क्या कर रहे हैं। मुझे जानकारी नहीं कि उनके बेटे जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, क्या है। आपने बताया तो आप एक बार उनसे ही बात करिए तो ज़्यादा उचित होगा।
है? एक सवाल भाजपा से जुड़ा हुआ ही कि आ, कहा जा रहा है जो लोग योगी सरकार के पहले कार्यकाल में मंत्री थे, कई लोग उसमें चुनाव हार गए, कई लोग जीते लेकिन मंत्री नहीं बनाए गए, तो कहा जा रहा है चर्चा अब उन्हें संगठन में एडजस्ट करने की तैयारी चल रही है।
धन्यवाद। नहीं, ये तो एक स्वाभाविक प्रक्रिया है कि कोई जैसे कि चुनाव में जीतना हारना ये कोई बहुत बड़ा वो नहीं होता। बहुत से बड़े बड़े लोग चुनाव हार जाते हैं। पुष्कर सिंह धामी इस बार चुनाव हार गए, लेकिन फिर भी मुख्यमंत्री बनाने का काम किया है। केशव प्रसाद मौर्य जी चुनाव हारे, फिर भी उप मुख्यमंत्री बने हैं। तो ये चुनाव जीतना या हारना कभी कभी परिस्थितियां ऐसी बन जाती हैं कि चुनाव बड़े बड़े नेता भी हार जाते हैं। चुनाव अटल बिहारी वाजपेयी जी हारे, इंदिरा गांधी जी हारी, तो ऐसा चुनाव हारना कोई बहुत बड़ा पैमाना ही नहीं होता। हमारे बहुत से अच्छे कार्यकर्ता हैं, कभी कभी किन्हीं राजनीतिक परिस्थितियों के कारण चुनाव हार गए होंगे, उनका निश्चित रूप से संगठन में समायोजन किया जाना चाहिए। मेरी भी इच्छा है ऐसी। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ में jps rathore जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि भारतीय जनता पार्टी तुष्टिकरण की राजनीति नहीं करती है और जहां तक बात की जाए आजम खान को लेकर तो फिलहाल कोई इच्छा नहीं है उनसे मिलने की या उनसे किसी भी प्रकार की आगे बात करने की। कैमरा सहयोगी हरिओम के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।